इस कहानी को सुनो, सच बताता हूँ सुनने के बाद अपने दोस्त को भी शेर करोगे ही करोगे। एक बार दो शेरों की दोस्ती बिगड जाती है, दोनों ही एक दूसरे के दुश्मन बन जाते हैं, फिर दोनों एक दूसरे से 10 साल तक बात तक नहीं करते हैं। एक दिन पहले शेर और उसके बीवी बच्चे जंगल में घूम रहे थे, तभी अचानक उनको 25-30 भेडिये घेर लेते हैं और उन्हें नोचने लगते हैं। और नहीं होनी चाहिए कि भेडिये फायदा उठा लें। बिना कुंडली मिलाएं, आजीवन चलने वाला एक अदभुत रिष्टा सिर्फ दोस्ती ही है। अपने शेर जैसे दोस्त का नाम कॉमेंट में मेंशन करो।